Hello everyone, welcome back to RemarkableStudies। आज जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं वो है relationship of health and physical education with other subjects. ये topic health and physical education का है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर देना। आज जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं वो है आएगा subject health and physical education के अंडर। तो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो थी, तो आज मैं उसके ऊपर आपके लिए कंटेंट लेके आई हूँ। मैंने आपसे एक बात करनी थी, जब भी आप कोई भी टॉपिक के रिलेटेड कमेंट डालते हैं कि इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो आप टॉपिक को क्लियरली स्पेसिफाई कीजिए कि कौन सा टॉपिक चाहिए, उस टॉपिक के अंदर आपको कौन सा मटेरियल चाहिए, क्योंकि आपको पता है एक पर्टिकुलर टॉपिक बहुत ज़्यादा वास्ट होता है। आपकी रिक्वायरमेंट क्या है उसके अकॉर्डिंग आप जो है स्पेसिफिकली अपना टॉपिक कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। इसके अलावा आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं at RemarkableStudies, so that आपकी क्वेरीज को हम प्रॉपरली हैंडल कर सके। आप वहाँ पे भी हमारे साथ अपने क्वेश्चंस को डिस्कस कर सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जैसे मैंने आपको बताया, रिलेशनशिप किसका है, health and physical education का डिफरेंट सब्जेक्ट्स के साथ। तो यहाँ पे क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले इन तीनों चीज़ों का मीनिंग देना ज़रूरी है। health education का मीनिंग क्या है, physical education का क्या है, और जो भी सब्जेक्ट के साथ आप इसका रिलेशनशिप बताने जा रहे हो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का क्या मीनिंग है। ये तीनों चीज़ें आपकी क्वेश्चन की स्टार्टिंग में आनी चाहिए। मैं हमेशा ये चीज़ आपको बोलती हूँ कि मीनिंग प्रॉपरली कंस्ट्रक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। health and physical education का मीनिंग डिटेल में है, चैनल पे अवेलेबल है, उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगी वहाँ पे दोनों वीडियोस का लिंक, आप वहाँ पे जाके डिटेल में स्टडी कर सकते हैं health education क्या है और physical education क्या है। इसके बाद आज जो हम टॉपिक के साथ इसका रिलेशनशिप स्टडी करेंगे वो है science. धीरे-धीरे हम डिफरेंट सब्जेक्ट्स के साथ इसका रिलेशनशिप देखेंगे, लेकिन जो आज का हमारा टॉपिक है वो है relationship of health and physical education with science. तो health and physical education का मतलब है हमारे पास, वो लिंक आप, अ, चेक करेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से स्टडी करेंगे। मैं आपको बताने जा रही हूँ यहाँ पे science का मतलब, science क्या है। science है एक systematically organised body of knowledge on a particular subject. Science जो है वो एक ऐसी नॉलेज है जो एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के साथ रिलेटेड है। जैसे science एक वास्ट फील्ड है, उसमें आपको ह्यूमन बॉडी के बारे में भी पता चलेगा, ह्यूमन बॉडी क्या है, कैसे वर्क करती है, फिर हमारा एनवायरनमेंट कैसा है उसके बारे में भी आपको नॉलेज मिलेगी। अब एनवायरनमेंट के साथ साथ वहाँ पे, अ, ह्यूमन बॉडी के साथ होने वाले डिफरेंट डिजीज़ के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। मतलब science एक ऐसी नॉलेज है जो कि सिस्टमेटिकली अरेंज्ड है। मतलब जब भी आप science को स्टडी करते हो तो फर्स्ट क्लास में इजी टॉपिक्स होंगे, सेकंड में थोड़े टफ, थर्ड में उससे भी ज़्यादा टफ, तो धीरे धीरे सिस्टमेटिकली आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है थ्रू science. Science जो है वो क्या है? Application of knowledge and understanding of natural and social world. Different scientists ने डिफरेंट डेवलपमेंट की, किस तरीके से अपनी उन्होंने अपनी नॉलेज को अप्लाई किया और ग्रेविटी का लॉ जो है वो डेवलप किया गया कि धरती में क्या है, गुरुत्वाकर्षण है। कोई भी चीज़ को आप ऊपर फेंकोगे तो वो कहाँ आएगी, अल्टीमेटली नीचे। ऐसा क्यों? क्योंकि धरती के अंदर एक ऐसी शक्ति है जो सारी चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है। तो ये कैसे हमें पता चला? किसी पर्सन ने अपनी नॉलेज अप्लाई की, उसके बाद हमें ये रियलिटी पता चली। इसलिए science एक ऐसा फील्ड है जो डिफरेंट एस्पेक्ट्स की नॉलेज हमें प्रोवाइड करता है, चाहे वो नेचुरल हो, नेचर हो या सोशल हो। मतलब नेचर को छोड़ के कोई और इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है तो उसको कहा जाता है science. I hope meaning clear हो गया होगा। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है आपके लिए, जस्ट आप कंसेप्ट को समझिए कि science एक्चुअल में होती क्या है। इसके बाद हम स्टडी करेंगे relationship of health and physical education with science. तो इसमें हम कुछ पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। तो चलिए, सबसे पहला पॉइंट जो है वो है हमारा science and health of individual. Science किसके साथ रिलेटेड है? इंडिविजुअल्स की health के साथ काफ़ी हद तक। कैसे? Science जो है वो हेल्प करती है लाइफ की प्रॉब्लम्स को डायग्नोज करने के लिए, एनालाइज करने के लिए। ह्यूमन बॉडी में डिफरेंट डिजीजेज होते हैं, वो किसने एनालाइज किए हैं? Science ने। अगर science ने उसको एनालाइज करके उसके लिए कोई मेडिसिन ना बनाई तो डेफिनेटली ह्यूमन बींग्स का सर्वाइवल क्या हो जाता है? डिफ़िकल्ट। एक अच्छा, एक हेल्दी इंसान होने के लिए उस पर्सन को क्या करना पड़ता है? दवाई लेनी पड़ती है। तो science ने डिफरेंट ट्रीटमेंट्स डेवलप किए जो हेल्प केयर करते हैं उस पर्सन को ठीक रखने के लिए। इस तरीके से science जो है वो health के साथ रिलेटेड है, क्योंकि health में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं, उन प्रॉब्लम्स को किसने सॉल्व करने की कोशिश की है? Science ने। नेक्स्ट है science is equals is equal for everybody's health. हमने इंडिविजुअल्स ने अपने आप को अलग अलग बेसिस पे डिवाइड किया हुआ है, क्लास के बेसिस पे, क्रीड, कलर के बेसिस पे, लेकिन science एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए सभी बराबर हैं। Science कोई भी कास्ट, क्रीड नहीं देखती। किसी पर्सन को कोई प्रॉब्लम है, चाहे वो अमीर है चाहे वो गरीब है, उसका इलाज होगा ही होगा। Science ने हर एक पर्सन के लिए ट्रीटमेंट्स डेवलप किए हैं। Science का मोटिव है क्योर करना पर्सन को किसी भी कॉस्ट पे। वो किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करती किसी भी पर्सन की हेल्थ के साथ। ओके, नेक्स्ट है removal of health superstitions by science. Superstitions होते हैं ऐसी सिचुएशंस, मतलब कि हम कह सकते हैं कि मनगढ़ंत कहानियाँ इंडिविजुअल्स ने बनाई होती हैं हेल्थ को लेके, ये नहीं खाना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। Science एग्जैक्टली लॉजिक प्रोवाइड करती है कि अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करोगे अपनी लाइफ में तो डेफिनेटली आप हेल्दी रहोगे। जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, सुपरस्टिशन है, मिथ है हमारी सोसाइटी में, उन सभी को, मिथ का मतलब होता है गलत विचार हैं जितने भी सोसाइटी में, वो सारे के सारे जो हैं वो प्रूफ किए गए हैं science द्वारा, जो हेल्प करती है इन सारे सुपरस्टिशंस को रिमूव करने के लिए। तो science एक ऐसी चीज़ है जो हमारी हेल्थ से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं कि ठंडा नहीं खाना चाहिए, गर्म नहीं खाना चाहिए, इस मौसम में ऐसा खाओ, तो science ने लॉजिक प्रोवाइड करके हमें ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्रोवाइड की हैं। नेक्स्ट है कॉमन टॉपिक्स। Science और physical education दोनों में टॉपिक्स कॉमन है काफ़ी सारे। Science में भी दवाइयों की बात की जाएगी, physical education में भी की जाएगी। Science में स्पोर्ट्स की बात की जाएगी, physical education में भी की जाएगी। इन दोनों का रिलेशनशिप है, एक तरफ science है तो दूसरी तरफ health education है, physical education है, इसलिए ये दोनों सेम है, एक दूसरे से रिलेटेड हैं, क्योंकि दोनों में सेम सब्जेक्ट्स की बातें जो है वो की जाती हैं, सेम टॉपिक्स की बातें की जाती हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो science है और physical education है वो एक दूसरे से काफ़ी हद तक रिलेटेड है। नेक्स्ट है साइंटिस्ट्स एंड health education. काफ़ी सारे साइंटिस्ट्स हैं जिन्होंने science को डेवलप किया। उन सारे साइंटिस्ट्स के बारे में कहाँ पे पढ़ाया जाता है? Health education में, कि ये पर्टिकुलर साइंटिस्ट है, इन्होंने ये वाली वैक्सीनेशन बनाई है, ये वाले साइंटिस्ट ने ये डेवलप किया है। ये सारी काफ़ी मैंने काफ़ी ये इंक्लूड नहीं किया कौन से साइंटिस्ट ने क्या चीज़ डेवलप की है, तो ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा वास्ट हो जाता। इतनी वास्ट जाने की ज़रूरत नहीं है हमें, सिर्फ और सिर्फ आपने ये प्रोवाइड करना है कि science health and physical education से कैसे रिलेटेड है। रिलेटेड है कि science के काफ़ी सारे साइंटिस्ट, उनका कंट्रीब्यूशन क्या है, ये सारी चीज़ें जो है वो पढ़ाई जाती हैं बच्चों को स्कूल लेवल में, डिफरेंट साइंटिस्ट के साथ उनको रूबरू कराया जाता है। तो इस तरीके से science and health education related है। नेक्स्ट है कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। ये science का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है। Science में ये कहा गया है हर एक चीज़ एक दूसरे के साथ रिलेटेड है।
तो इसी तरीके से health and physical education में भी हर एक चीज़ एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। कोई कॉज है, मतलब कारण है, तो उसका कोई ना कोई इफ़ेक्ट होगा ही होगा। अब ध्यान से देखिए, एक पर्सन है जिसने क्या करना है, वेट लूज़ करना है, तो वो क्या करेगा, एक्सरसाइज। कॉज क्या है हमारे पास, एक्सरसाइज, और उस बंद उसका इफ़ेक्ट क्या होगा, असर क्या होगा, उस पर्सन का एक्सरसाइज करने से वेट डेफिनेटली लूज़ होगा। इट मीन्स अगर आप एक चीज़ फॉलो करते हो तो उसके साथ आपको कोई ना कोई असर दिखाई देगा, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो। अब एक पर्सन ड्रग्स ले रहा है बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो उसका क्या इफ़ेक्ट होगा उसकी लाइफ पे, उसका इफ़ेक्ट नेगेटिव ही होगा। हो सकता है उस पर्सन की डेथ हो जाए या कोई उसको प्रॉब्लम हो जाए उसकी लाइफ में। तो इसी तरीके से science में ये चीज़ एप्लीकेबल है, एक कारण है तो उसका कोई ना कोई इफ़ेक्ट होगा। कारण है सिर दर्द हो रहा है तो हमने दवाई ली, उसका इफ़ेक्ट क्या होगा, सिर दर्द ठीक हो जाएगा। उसी तरीके से एक्सरसाइज की वेट रिड्यूस करने के लिए, तो डेफिनेटली वेट रिड्यूस होगा। एक्सरसाइज आप कर नहीं रहे, जंक फूड आप ज़्यादा खा रहे हो, तो क्या होगा, वेट आपका बढ़ता जाएगा, कोई फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा। नेक्स्ट, एक्सपेरिमेंटेशन। science जो है वो ये कहती है कि एक्सपेरिमेंट करने से ही सल्यूशन मिलता है। बीमारी थी, उसका कोई इलाज नहीं था। अब एट प्रेजेंट कोरोना वायरस की ही अगर हम बात कर लें तो जब कोरोना वायरस आया था कितनी प्रॉब्लम्स थी, दवाई बनेगी नहीं बनेगी, कितने ट्रायल्स फेल हुए, लेकिन आज के टाइम में काफ़ी कंट्रीज़ ने दवाई जो है वो बना ली है, 95% तक प्रोसीजर जो है वो हो गया है। किस बेसिस पे हुआ है ये एक्सपेरिमेंटेशन? science ने ये चीज़ बोली है कि ट्राई करते रहें जब तक आपको किसी भी प्रॉब्लम का सल्यूशन नहीं मिलेगा। पोलियो की दवाई नहीं थी, इंडिया एक ऐसी कंट्री है जिसने पोलियो की दवाई बनाई है। तो कैसे बनाई उन्होंने? एक्सपेरिमेंट्स किए कि इसको हमने ख़त्म करना है, इसके लिए दवाई बनाना ज़रूरी है। उसी तरीके से health and physical education subject ये बोलता है एक्सपेरिमेंट करने ज़रूरी हैं। health से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं आपके पास, तो उनको कैसे ठीक करना है वो डिपेंड करेगा एक्सपेरिमेंट्स के ऊपर। आपने वेट लूज़ करना था, फ़र्स्ट एक्सपेरिमेंट किया आपने, वॉकिंग स्टार्ट की, लेकिन उससे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा। सेकंड एक्सपेरिमेंट क्या किया आपने, वॉकिंग के साथ एक्सरसाइज की, आपको अच्छे रिजल्ट्स मिले। इट मीन्स एक्सपेरिमेंट्स जितने science में ज़रूरी हैं उतने ही health and physical education में भी ज़रूरी हैं।
Next, diagnosing the problem. Science एक ऐसी चीज़ है जो डिफरेंट प्रॉब्लम्स को डायग्नोज, डायग्नोज का मतलब होता है ढूंढती है। उसी तरीके से science हेल्प करती है health and physical education में भी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करने की। वेट लूज़ करना था, बहुत वॉकिंग की आपने, दो महीना वॉक की, कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा, तो ये चीज़ एनालाइज की गई कि वॉकिंग तो चलो आप कर ही रहे हो, लेकिन जंक फूड का इंटेक आपका बहुत ज़्यादा है, तो जो आप सुबह को वॉकिंग करके मेहनत करते हो वो बर्गर पिज़्ज़ा खाने से सारी मेहनत ख़राब हो जाती है। तो इस तरीके से आपने प्रॉब्लम ढूंढी और उसको सॉल्व करने की कोशिश की। नेक्स्ट है डेवलपमेंट ऑफ इंडिविजुअल। Science एक ऐसा सब्जेक्ट है जो इंडिविजुअल्स की डेवलपमेंट में हेल्प करता है। To be healthy and fit the person need lot of machines and equipments. आप हेल्दी रहना चाहते हो, फिट रहना चाहते हो, आपको काफ़ी सारी चीज़ों की ज़रूरत है। जैसे अगर आपने जिम ज्वाइन करना है तो वहाँ पे आपको मशीन्स चाहिए, ठीक है। तो ये मशीनरी वगैरह आपको कहाँ से अवेलेबल होगी? With the help of science. Science ने बहुत ज़्यादा हेल्प की है हमारी different machines, tools, equipments, medicines develop करने में, जो हमें हेल्प करती हैं फिज़िकली एंड मेंटली फिट रखने के लिए। तो ये थे हमारे कुछ पॉइंट्स जो हमने डिस्कस किए हैं, relationship of science and health and physical education. I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। इसी तरह की और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। और आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो एट RemarkableStudies। चलिए लर्नर्स, अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।